नमस्कार, मैं सोनाली और आप देख रहे हैं KKD News. आपको बताते हैं राजनीतिक गलियारे में जो हलचल मची हुई है उसके बारे में। लोकसभा चुनाव 2024 में ज्यादा वक्त नहीं बचा है, ऐसे में देश में राजनीतिक सरगर्मियों को लगातार बढ़ते हुए भी देखा जा रहा है और अब चुनावी हवाओं और पार्टियों का मिजाज और भी ज्यादा दिलचस्प हो गया है, क्योंकि पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवारों की सूची जारी करना भी शुरू कर दिया है। बता दें, भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव 2024 के लिए शनिवार यानी 2 मार्च को उम्मीदवारों की पहली सूची जारी की। भाजपा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एक सौ पचानवे उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया, जिसमें भाजपा ने कई बड़े चेहरों के साथ-साथ भोजपुरी सितारों को भी मौका दिया है और मैदान में उतारा है। बता दें, न केवल प्रधानमंत्री मोदी का ये हैट्रिक वाराणसी से लगने वाला है, बल्कि किसान धरना प्रदर्शन में सबसे ज्यादा चर्चा में रहे सांसद अजय मिश्रा टेनी पर भी तीसरी बार भरोसा दिखाते हुए हैट्रिक का इंतजार किया जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी तीसरी बार भी वाराणसी सीट से मैदान में है, वहीं अजय मिश्र टेनी भी लखीमपुर से हैट्रिक लगाने की तैयारी में है। बता दें, उत्तर प्रदेश की लखीमपुर खीरी की दोनों लोकसभा सीटों पर सभी कयासों पर विराम लगते हुए दोनों पुराने चेहरों पर भाजपा ने फिर से भरोसा जताया है। लोकसभा सीट खीरी से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी और धौरहरा से भाजपा राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रेखा वर्मा के नामों पर पार्टी ने आधिकारिक मुहर लगा दी है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि भाजपा किसानों के मुद्दे पर पहले तो ध्यान ही नहीं दे रही थी और अब किसानों को दरकिनार कर उनके सबसे बड़े दुश्मन पर भरोसा दिखा रही है, जिनका साफ असर किसानों पर भी देखने को मिलेगा। बता दें, खीरी सांसद अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा का नाम तिकोनिया कांड में आने के बाद से इनके टिकट कटने के कयास लग रहे थे, लेकिन अब उन पर विराम लग गया है। बता दें, लोकसभा चुनाव 2014 में भाजपा ने अजय मिश्रा टेनी पर भरोसा जताया था। इस भरोसे पर खरा उतरते हुए उन्होंने बसपा प्रत्याशी अरविंद गिरी को हराकर लगभग लाखों मतों से जीत हासिल की थी। वहीं साल 2019 में भाजपा ने फिर अजय मिश्र को मौका दिया। इस बार भी उन्होंने मोदी लहर के साथ सपा प्रत्याशी डॉक्टर पूर्वी वर्मा को हराकर लगभग 2 लाख मतों से जीत दर्ज की थी। वहीं जुलाई 2021 में पार्टी ने उन्हें बड़ी जिम्मेदारी देते हुए केंद्रीय गृह राज्य मंत्री बना दिया था। इस दौरान भाजपा में अजय मिश्र टेनी का कद लगातार बढ़ता रहा था, लेकिन इस बीच उनके संसदीय क्षेत्र में किसानों के साथ हुए एक हादसे में उनके बेटे आशीष मिश्रा का नाम जुड़ गया, जिसके बाद से किसान हमेशा उनसे नाराज दिखते हैं। दरअसल 3 अक्टूबर 2021 को लखीमपुर खीरी की तिकोनिया में किसानों और केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे आशीष मिश्रा के बीच विवाद के बाद हिंसा हुई थी। इसमें 4 किसानों और एक पत्रकार की मौत हो गई थी। आरोप है कि किसानों की मौत आशीष मिश्रा की गाड़ी से कुचलने से हुई थी। वहीं तिकोनिया कांड में अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्र को मुख्य आरोपी बनाए जाने के बाद लोकसभा 2024 के चुनाव में उनके टिकट कटने के कयासों का दौर शुरू हो गया था। हालांकि पार्टी ने एक बार फिर अजय मिश्रा टेनी पर भरोसा जताते हुए इन कयासों पर विराम लगा दिया और लखीमपुर से फिर से उम्मीदवार बना दिया है। अब आपको इन उम्मीदवारों के जीत के इतिहास के बारे में भी बताते हैं। बता दें, धोरहरा सीट की रेखा वर्मा साल 2014 में भारतीय जनता पार्टी के नेता स्वर्गीय अरुण वर्मा की पत्नी को मैदान में उतारा गया, जिसके बाद उन्होंने पहला चुनाव एक लाख बयालीस हजार से अधिक मतों से जीता। इस दौरान रेखा वर्मा ने बहुजन समाज पार्टी के दाऊद अहमद को हराकर अपनी दावेदारी ठोकी थी। इस तरह 2019 में भी जबरदस्त जीत हासिल की गई और दूसरे चुनाव में एक लाख बहत्तर हजार से अधिक मतों से जीत हासिल की गई। इस दौरान भी रेखा वर्मा ने बसपा के दाऊद अहमद को ही धूल चटाई थी। उनकी इस ऐतिहासिक जीत पर पार्टी ने फिर भरोसा दिखाया और उनको संगठन में काम करने का मौका दिया और साल 2020 में वह राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाई गई, जिसके बाद संगठन में मजबूती से काम करते हुए रेखा वर्मा की प्रतिभा को देखते हुए पार्टी ने उनको उत्तराखंड का सह प्रभारी भी बनाया और एक साथ तीन-तीन बड़े दायित्वों को निभाते हुए रेखा ने मजबूती से अपने संसदीय क्षेत्र में भी काम किया, जिससे पार्टी का भरोसा उन पर और भी ज्यादा मजबूत हो गया। और अब रेखा वर्मा और अजय मिश्र टेनी तीसरी बार चुनावी महायुद्ध में ताल ठोकने जा रहे हैं। अब देखना यह है कि समाजवादी के दावेदार उत्कर्ष वर्मा को हरा पाने में ये दोनों उम्मीदवार कितना सफल होते हैं और क्या फिर से अपनी हैट्रिक बना पाते हैं, ये जल्द ही साफ हो जाएगा, क्योंकि चुनाव आयोग जल्द ही चुनाव की तारीखों का ऐलान भी करने वाला है। देखना यह है कि इस बार गठबंधन आएगा या फिर देश में फिर बीजेपी का झंडा लहराएगा और तीसरी बार भी पीएम मोदी ही प्रधानमंत्री कहलाएंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार, देखते रहिए KKD News.